फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है 19 दिसंबर 2022, पौष कृष्ण प्रतिपदा पर चंद्रमा मिथुन राशि और मृगशिरा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 9, लकी कलर रहेगा ऑरेंज, लकी डायरेक्शन रहेगी साउथ। राहु काल रहेगा सुबह साढ़े दस बजे से बारह बजे तक का। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह साढ़े आठ बजे से लेके साढ़े दस बजे तक का। विशेष क्या है, पौष महीने की शुरुआत है और हमारा जो स्पेशल उपाय है वो भी पौष से ही जुड़ा हुआ है। कारोबार में आपको कैसे तरक्की मिलेगी वो आपको बताएंगे, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखेगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, आर्थिक सहयोग प्राप्त होगा, कामकाज को लेकर खास व्यक्ति से बातचीत होगी, दोस्तों की मदद से सफलता मिलेगी, किसी रिश्तेदार का आगमन होगा। उपाय ये करें कि गुलाबी स्केच पेन से ज्ञान लिखकर पेड़ पर चढ़ाएं। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। वृष राशि वालों, कारोबार में रुका हुआ पैसा वापस मिलेगा, नए काम करने का विचार आएगा, धन लाभ के योग हैं, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेगा, नए दोस्त बनेंगे। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को चावल दान करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, मन दुखी रहेगा, दफ्तर में अधिकारी काम से खुश होंगे, सोच में सकारात्मकता आएगी, कानूनी सम, कानूनी समस्या से उलझने बढ़ सकती हैं। उपाय ये करें कि पूजा घर में अबीर चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कार्य सफलता के लिए कड़ी मेहनत करेंगे, परिजनों की सलाह से लाभ होगा, छात्रों को शिक्षकों का सहयोग मिलेगा, किसी जरूरतमंद की सहायता करेंगे। उपाय ये करें कि सिक्के पर इत्र लगाकर जेब में रखें। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। बड़ी परियोजना मिलने के योग हैं, कारोबारियों को बड़ा फायदा होगा, चली आ रही पारिवारिक समस्याएं दूर होंगी, घर परिवार में खुशियों का माहौल बनेगा। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में चंदन चढ़ाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। खास काम में रुकावटें आएंगी, धैर्य से काम लेना ठीक रहेगा, दफ्तर में वाद विवाद से दूर रहें, सामाजिक मान सम्मान बढ़ेगा, मनोबल में कुछ कमी आएगी। उपाय ये करें कि गुलाबी शेड के कपड़े पहने। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। बहुत ऊर्जावान रहेंगे, कामकाज में धन लाभ मिलेगा, नए काम करने का मन बनेगा, बड़ी जिम्मेदारी पूरी होगी, अच्छे मौके मिलेंगे, छात्र जो हैं वो सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार दही शक्कर खाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कारोबार में नए अवसर मिलेंगे, दफ्तर में कामकाज को पूरा करने में मेहनत करेंगे, अनुभवी लोगों की सलाह से लाभ होगा, दाम्पत्य में मधुरता बढ़ेगी।
उपाय ये करें कि थोड़ा सा आटा जल प्रवाह करें। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। कामकाज में भागदौड़ रहेगी, कामकाज से लोग प्रभावित होंगे, वाहन चलाते समय सावधानी बरतें, थकान व आलस्य रहेगा, दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि कलाई पर इत्र लगाएं। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। करियर में तरक्की के योग हैं, व्यवहार से काम सफल होंगे, छात्रों को बड़ी उपलब्धि मिलेगी, पुराने मित्रों से मिलकर खुशी होगी, संतान की उन्नति होगी। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में घी का दीपक जलाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कलाकारों को हुनर दिखाने का मौका मिलेगा, सहकर्मियों के साथ बाहर पार्टी करेंगे, दोस्तों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, रात में परिजनों के साथ में डिनर करने जाएंगे। उपाय ये करें कि कागज़ पर श्रीम लिखकर पानी में बहा दें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। जीवन शैली में बदलाव होगा, दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, अधिकारीगण खुश रहेंगे, पुराने दोस्तों से फायदा होगा, जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को आटा दान करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो कारोबार में आपको तरक्की दिलाएगा। देखिए खास दिन है, आज से पौष महीने की शुरुआत हो रही है। पौष जिसको पूस भी बोलते हैं, बड़ा विशेष महीना होता है। ये एक ऐसा महीना होता है जिसमें सूर्यदेव ग्यारह हजार रश्मियों से धरती को तपाते हैं, क्योंकि ये महीना जो है, ये महीना विशेष तौर से सर्दी का महीना है, इसमें अत्यधिक सर्दी पड़ती है। तो ऐसे में विशेष रूप से ये जो पूरा महीना है, ये खास महीना है सूर्य की उपासना के लिए। और इसमें विशेष तौर से तांबे का, गुड़ का, गेहूं का, मसूर का दान करने का विधान है। तो क्या करें आप, पानी में, तांबे के लोटे में पानी भर लें और उसमें थोड़ा सा लाल चंदन डालकर इससे सूर्य को अर्घ दें और पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम द्वादश आत्मकाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, निश्चित रूप से कारोबार में तरक्की मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।